आदेश जय श्री महाकाल। एक बार पुनः आप सभी के समक्ष हम एक अद्भुत विषय लेके आए हैं और ये विषय है साधना समय में जो दीपक प्रज्वलित किया जाता है उससे जुड़ा हुआ। अक्सर बहुत सारे लोग देखते हैं कि जब वो मंत्र जाप करते हैं सामने दीपक जला करके, तो उनके दीपक में कुछ विशेष आकृतियां नजर आती हैं। कई बार ये फूल के भांति नजर आता है, कई बार दो नेत्रों के तरीके से नजर आता है, कई बार एक गोल सूर्य के भांति नजर आता है। ये ऐसा क्यों होता है और इसका क्या संकेत है और ये विशेष समय पर ही क्यों होता है, हमेशा क्यों नहीं होता है, तो इसके विषय में आज हम बात करेंगे और इसका क्या रहस्य है इसके विषय में भी हम बताएंगे, क्योंकि बहुत सारे लोगों के अंदर ये विचार रहता है और बहुत सारे लोगों ने इससे संबंधित वीडियोस डाले हुए हैं और बताया हुआ है कि क्या लाभ मिलता है यदि आपके दीपक में ऐसी आकृतियां दिखाई देती हैं और उनका क्या संकेत होता है। तो इन सभी विषय पे हम चर्चा करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। और साथ में आप यहां इस साइड एक छोटी सी क्लिप देख रहे होंगे जो कि क्लिप हमारे मंदिर की क्लिप है और उसमें भी आप देख पा रहे होंगे कि जो दीपक है उसके अंदर एक आकृति जैसी दिखाई दे रही है, गोल बिंदु जैसा दिखाई दे रहा है। तो ये बदलता रहता है, कई बार ये तीन तीन बिंदु की भांति नजर आता है, कई बार ये दो बिंदु की भांति नजर आता है, कई बार ऐसा लगता है जैसे नेत्र चमक रहे हों, ऐसी दो आकृतियां नजर आती हैं चमकते हुए नेत्रों की भांति से। तो इसका क्या तात्पर्य होता है, आज हम इसी के विषय में चर्चा करेंगे और इसी के विषय में बताएंगे। अक्सर बहुत सारे लोगों ने इससे संबंधित वीडियोस डाले हुए हैं और बताया हुआ है कि इसका क्या प्रभाव व्यक्ति के जीवन में फलीभूत होता है और अलग-अलग सभी के अपने विचार हैं। तो आज हम भी इस वीडियो के माध्यम से अपने विचार अभिव्यक्त करेंगे, क्योंकि हमारा मानना है कि हम जो समझते हैं हमें अपने विचारों को ही प्रस्तुत करना चाहिए, दूसरे के विचारों से प्रेरित होके भेड़ा चाल में नहीं चलना चाहिए। तो जो हमने अनुभव किया है, जो हमने जाना है, वो ये जाना है कि जो आपने अभी दीपक को देखा है, इस तरीके से जो अनुभव हैं ये और भी लोगों के साथ में होते हैं और जब वो लंबी साधनाएं करते हैं या अखंड दीपक प्रज्वलित करते हैं तब ऐसी अनुभूतियां व्यक्ति को होती हैं, या दीपक व्यक्ति इस तरीके से देखता है कि दीपक के अंदर ऐसी आकृतियां नजर आती हैं। तो इसका जो संबंध है वो संबंध आपकी आस्था से जुड़ा हुआ है। और ये जो भी आप देखते हैं, हालांकि बहुत सारे लोगों ने अलग-अलग विचार दिए हैं, लेकिन हमारा कार्य है सत्य बोलना। विश्वास अलग विषय है, अंधविश्वास अलग विषय है, आस्था अलग विषय है और आस्था की आड़ में आप अंधविश्वासी होते चले जाएं वो अलग विषय है। जो भी आपने ये दीपक देखा है या जितनी भी ये आकृतियां दीपक के अंदर इस तरीके से बनती हैं, ये कोई चमत्कार नहीं है, ये कोई शक्ति नहीं है, ये सिर्फ कार्बन है। जब आप लगातार एक दीपक को जलाते रहते हैं तो धीरे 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 दीपक की जो ज्योति है, उस ज्योति के ऊपर, उस बत्ती के ऊपर कार्बन जम जाता है। और जब ये कार्बन जम जाता है तो ये कार्बन जमने के बाद, चूंकि ज्योति प्रज्वलित हो रही है, दीपक की बत्ती जल रही है और वहां कार्बन इकट्ठा हो गया है साइड में, तो कार्बन के अंदर से जब अग्नि की लौ निकलती है तो वो एक आकृति दिखाती है और वो आकृति अलग-अलग तरीके से बन जाती है। जिस तरीके से आपने देखा होगा कि बादलों में कई आकृतियां बन जाती हैं, कई बार पानी में आपको कई चीज़ें ऐसे अगर लहरें उठ रही हैं तो वहां भी कई आकृतियां नजर आने लगती हैं। तो इस तरीके की जो अवस्थाएं होती हैं तो ये चमत्कार नहीं है। और इसको आप ये भी मत सोचिए कि शक्ति आ गई है आपके दीपक के अंदर। आस्था में रहना अच्छी बात है, विश्वास करना अच्छी बात है, लेकिन जब ये आपका विश्वास अंधविश्वास की ओर अग्रसर होने लगे तो आपको इसको त्याग देना चाहिए। आपको सत्यता में जीना चाहिए, ना कि अंधविश्वास में जीना चाहिए। तो आशा करते हैं कि आज के इस वीडियो के माध्यम से आप जान पाए होंगे, और जिसे मेरी बात पे विश्वास नहीं है वो इसको स्वयं से परीक्षित कर सकता है। यदि आपके दीपक के अंदर भी ऐसी आपको आकृति नजर आए, उसी समय आप उस दीपक को बुझा दीजिए तो आपको वहां पे कार्बन जमा हुआ नजर आएगा। ये जब दीपक बुझ जाएगा तो वहां आप देख पाएंगे कि जो आपको आकृति दिखाई दे रही थी, जो चीज आपको आकृति की भांति लग रही थी, वो कार्बन था। और लंबी साधनाओं में ऐसा अक्सर इसलिए होता है क्योंकि जब लंबे समय तक दीपक जलता रहता है तो वहां पे संभावनाएं बढ़ जाती हैं कार्बन बढ़ने की। लेकिन अगर दीपक में थोड़ा घी है या थोड़ा तेल है, छोटी बत्ती है और केवल पंद्रह मिनट के जलने के बराबर ही उसके अंदर घी या तेल डाला गया है, तब आप ये नहीं देख पाएंगे, तब आपको ज़्यादा वो चीज़ नज़र नहीं आएगी। तो इस तरीके का है। अब हम बात कर लेते हैं कि जो लोगों को लगता है कि मनोकामना पूरी हो रही है, शक्ति आ रही है, तो देखिए ये आस्था का विषय है। हमने पहले भी कहा है लॉ ऑफ अट्रैक्शन, जैसा आप सोचते हैं वो आप अपने जीवन में फलीभूत करने लगते हैं। यदि इंसान की आस्था प्रबल होती जाती है तो वो चीज़ भले ना हो, लेकिन इंसान के विचार उसको इतना ज़्यादा प्रबल कर देते हैं कि व्यक्ति को वैसा ही अनुभव होने लगता है, वैसा ही विश्वास उसका फलीभूत करने लगता है उसके जीवन में। इन बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता है कि आपके दीपक में कैसी आकृति आ रही है। अपितु मैं आप सभी को बता दूं कि कई साधनाएं हमने ऐसी की हैं जिनमें कुछ गुप्त प्रणालियां ऐसी होती हैं कि साधना मंत्र जाप करते हुए दीपक को बुझा देना होता है। और साथ में कई बार ऐसा भी हुआ है कि कई लोगों को हमने साधना सिद्धि करवाई और साधना सिद्धि के समय में भी दीपक जो प्रज्वलित दीपक है वो बुझ गया, लेकिन फिर भी साधना संपन्न हुई। साधना सिद्धि या किसी भी चीज की प्राप्ति के लिए शुभ अशुभ महत्वपूर्ण नहीं है, महत्वपूर्ण है आपकी आस्था। जब आप कोई सिद्धि कर रहे होते हैं या आप किसी को सिद्धि करा रहे होते हैं, तो कहने का तात्पर्य है, यदि आपके अंदर क्षमता है तो चाहे दीपक बुझ जाए, चाहे जो भी अशुभ संकेत उस समय फलीभूत हों, आप सामने वाले व्यक्ति को अथवा अपने शिष्य को साधना पूर्ण रूपेण संपन्न करा देते हैं। यदि आप में क्षमता नहीं है तो आप नहीं करा पाएंगे। यही चीज आपके ऊपर भी लागू होती है। यदि आपके ऊपर इष्ट शक्तियों की कृपा है, परमात्मा की विशेष कृपा है, आप कोई सिद्धि कर रहे हैं, उस समय में दीपक बुझ जाता है या कुछ अशुभ संकेत फलीभूत होते हैं आपके जीवन में, आपको लगता है कि ये अशुभ संकेत थे, लेकिन फिर भी आपकी सिद्धि सफल हो जाती है अगर आपके ऊपर इष्ट कृपा है। तो मन के विचारों को एकाग्र रखिए, सत्य और भ्रम में फर्क समझिए, आस्था और अविश्वास में फर्क समझिए। विश्वास करना बहुत अच्छी बात है, लेकिन विश्वास की आड़ में अंधविश्वासी होते चले जाना बहुत गलत बात है, क्योंकि जब ये अंधविश्वास आपके ऊपर हावी होता चला जाता है तब आपको हर चीज के अंदर वो भ्रम दिखाई देने लगता है जो भ्रम वास्तविक नहीं है, केवल आपके दिमाग की उपज है। आदेश, जय श्री महाकाल।